गुट इवनिंग फ्रेंड्स इस वीडियो में हम CSS को नेक्स्ट कंटिन्यू करेंगे सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन पर क्लिक करें इससे आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन्स मिलती रहेंगी वीडियो को स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो में हम बॉक्स मॉडल और फ्लोट फंक्शन के बारे में सीखेंगे को हमारी बारे में सीखेंगे किसमेडोर, की बत्तफ देञा, की लिएञा. झाल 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 हम डिप को स्टाइल देंगे बैक्राउंड कलर दिया है हमने लाइट करें विद बोर्डर पैडिन और मार्जन अब हम इसे सेव करते हैं और रन करके देखते हैं झाल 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 कि यह हमारा बोक्स मोडल शो हो गया है अब हम बोर्डर में कुछ चेंज करेंगे बोर्डर को सोटिट रखेंगे यह हमारा बोक्स मोडल डेड़ी हो गया है आप अपने हिसाब से बना सकते हैं अब हम फ्लोट फंक्शन के बारे में देखेंगे कि बना सकते हैं झाल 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 हमने फ्लोट राइट यूज किया है अब हम इसे रन करते हैं हमारे इमेज राइट में शो हो रही है अब हम फ्लोट को लेफ्ट करेंगे हमारे इमेज लेफ्ट में शो हो गई है अब हम बॉक्स मॉडल को मार्चन देते हैं हमने टॉप से मार्चन दिया था अब हम फ्लोट को लेफ्ट करते हैं अब हमारा फ्लोट में कुछ भी शो नहीं हो रहा है यह हमारा शो हो गया है आप किसी भी तरह से यूज कर सकते हैं थैंक यू फ्रेंड्स अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी दगी हो तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें करते हैं